करें लेकिन आपको सब्द का हिंदी अर्थ नहीं मालूं कि असल में है क्या और ना ही किसी ने जानने कि का है तो मैं आपको ऐसा ही एक आज topic लेके आया हूँ हलंकि मैं जो पढ़ाता हूँ वो computer ही से subject ही पढ़ाता हूँ फिलाल में यहाँ पर एक छोटा सा मुझे लगा कि बताना चाहिए तो सरसब्द जो है इसके बारे थोड़ी सी detail मैंने रखी है कि सरसब्द का अर्थ क्या है इसका अर्थ जो है वो है मैं आपका गुलाम रहूँगा यानि कि सरसब्द जो है वो एक सोट फॉर्म है यहां से slave I remain यह इसका पूरा वाक्य है slave से as लिया I और remain से R लेकर के सोट में बनाया sir अब इसके थोड़ा background की बात करें यह सब्द आया कहां से और इसका अगर slave I remain का हिंदी अर्थ जो होता है वो होता है मैं आपका गुलाम रहूँगा तो आगे से आप किसी को सर बोले उससे पहले थोड़ा सोच ले कि आप जो बोल रहे हैं वो सही है या गलत है अर्थाद मैं आपका गुलाम रहूँगा इसका हिंदी अर्थ जाए इसके थोड़े detail में चलेंगे वो यह है कि जिसको हम सर कहते हैं तो उस व्यक्ति को संचेप में कहते हैं कि मैं आपका गुलाम रहूँगा मुझे आपकी दास्ता सुईकार है इसके अगर बात की बात करें तो यहां से और मैं आगे इसके प्रिकास्टन नहीं कोसिस करूँ तो बेग्ग्राउंड की अगर बात करें कि सरसब्द आया कहा से तो बेटेश सासन जो था कि दौरान यही चाहते थे यानि जितने भी बेटेश लोग थे जितने भी अंगरेश थे वो यही चाहते थे कि सभी भारतिय उन्हें सर के रूप में सम्मूदित करें क्योंकि वो डारेक्टली तो नहीं बोल सकते कि आप हमसे यह कहो कि मैं आपका गुलाम रहूंगा इसलिए उन्होंने एक यह नया तरकीव निकाला था जिससे यह भ्रह्म में पड़ें और इसका अर्थ भी ना जाने और तभी से यह सर का जो है प्रचलन में आया है आजादी के 75 वर्ष बाद भी आज भी हम सभी को सर कहके बलाते हैं हमको लगता है कि यह सर सब्द बोलने से समने वाले को सम्मान मिलता है और हमारा सिच्चत होने का प्रदसन भी होता है लेकिन आपको जीरो ग्यान है मैं कहूँ तो क्योंकि आपको पता ही नहीं कि सर सब्द का हिंदी अर्थ है ही किया हमारा एहंकार इसको मानने को मानने नहीं देता सच कहूँ तो हमारा एहंकार इसको मानने भी नहीं देता सच कहूंँ तो मैं भी अभीता के सर सब्द का जो मतलब था वो नहीं यानता था अम मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा सवर प्रक्रास डालने कोज़िस करेंगे अमेरिका में राष्टपती को भी मिस्टर प्रेजिडेंट कहते हैं और इसी मिस्टर प्रेजिडेंट के नाम से सम्भूदित किया जाता है ना कि आपने कहीं भी किसी भी इंट्रिव्य में सर कहके आप नहीं देख सकते अंग्रेजों ने कितनी बुद्धिमानी से हमारे देसपस आसन किया और उन्होंने गलत अर्थ वाले सब्दों जैसे सर, अंकल, अंटी, हेलो आदे को हमारे देनेक सब्दावली में समलित करके हमको धीरे-धीरे मानसिक रूप से भी कमजोर करते रहें हम भी कितने मूर्क थे कि अभी भी उनके रास्ते पर आख बंद करके चलते आ रहे हैं